कि अच्छ वेलकम तो बिंटो शूट्स मेरा नाम है राहूल और इस वीडियो में हम करेंगे एक क्विक अन्बॉक्सिंग रियल मी वन स्मार्टफोन की यह एक रिटेल बॉक्स है और यह मुझे कल ही मिला है एमेजन से यह देखे यहां पर सारे बॉक्स कंटेंट्स है जो भी स्पेसिफिकेशन वगेरा है कस्टमर कंप्लेंट का नंबर सब दिया हुआ है आप देख सकते हैं प्राइजिंग यहां पर लिखी है 14,990 बट यह फोन 13,990 का मिल जाता है हमें इस साइड में कुछ भी नही वाला यह मॉडल है 19 में 2018 की इसकी डेट है ब्लैक कलर का फोन है और आप यहां पर देखे सार वैल्यूस हैड और बॉड़ी की यह 1.6 से नीचे है और यह मेड इन इंडिया लिखा है डिजाइन बाइ ओपो तो गैस बॉक्स के अंदर आपको यह सारे कंटेंट्स मिल जाते ह है मैंने फटा-फट से निकाल लिए है एक यह USB 2.0 की केबल है वाइट कलर की आपको चार्जर मिलता है यह 5 वोल्ट 2 एंपियर का है काफी बड़ा सा चार्जर है पीछे आपको ब्रैंडिंग मिलती है एक आपको क्विक स्टार्ट गाइड मिलती है जिसमें फोन को कैसे आने हैं और प्रोड़क्ट के डिस्क्रिप्शन दिये हुए हैं दूसरी आपको मिलती है यह बुकलेट जिसमें कि आपकी वारेंटी रिलेटेड इन्फोमेशन और सारी चीजें दी हुई है आपको एक केस मिलता है यह है केस ट्रांस्परेंट केस है थोड़ा सा स्ट्रॉं Beauty केस एह मैं आपको यह फोन जागा के दिखांगा थोड़े देर में यह आपको मिलती है hag संप एक्कों मिलता है फोन यह देखे है target fawn गुच इ simplest तरह का है ब्ल्ए टृत क सब्सक्रय को ओक्ति अपूसक्तट है यह पस्टिक स्पर यह बैक साइड में है तो जाए रहा पोन देख लीजे आप यह रीटेल पैकेजिंग में से आया है यह देखिए साइट्स यह रहे आपके वॉल्यूम बटन्स यह देखिए नीचे की तरफ यह रहा आपका स्पिकर ग्रिल जैक माइक और हेड़फोन जैक राइट साइड में है पावर बटन और आपकी ट्रे आपक दोस फोन को पूरी तरह से कहीं पर मेटल नहीं है मैं आपको बता सेना चाहता हूं पीछ हैं फंड फाइबघ घ्लासर नहीं फाईबर ग्लासर और साइट्स चूंने में फाइबर ग्लासर पोली कार्बणूनेट बटन्स इना वैसे ही है लेकिन इनका जो क्लिक यह अच्छ यहां पही जब आप साइड से चोईगे तो आपको यह स्क्रीन घाड फील भी होगा इसके उपर एक फैक्टरी विट इट इट स्क्रीन mia लगा हुआ है फिल अख कगी व्हुज़े चाहें तो करें यह के साथ देख लिए यह रहा फोन कवर के साथ ये थिए कवर ये फोड़ा काफि ठिक कवर है जो jednak के फोनglich के साथ और ये काफिude कवर Just for comparison being a patient MIs case और शीक मुकाबले ये थोड़ा सा थिक और थोड़ा सा बी है ये काफी सार्फ था ये ये तक ये आसानी दिल भी, में इस बीजाता है। ये इतनी आसानी से नहीं निकलता ये स्क्रीन के पी ऊपर आता है तो आप़ प्रोटेक्शन मिल जाती है और यह देखिए सारे पोर्ट के कट आउट अच्छे से बने हुए है बटन्स वगएरा कवर्ड हैं इसमें बटन्स का कोई कट आउट नहीं है टॉप पे खाली है यहां भी बटन्स कवर्ड है और पीछे से कुछ ऐसा दिखता है आपको यह तो ग देखिए यह अनलॉक हो गया अब देखिए दूसरी बात मैंने इसमें अपना पिक्सल लॉंचर इंस्टॉल कर दिया है जो मैंने रेड्मी नोट 5 प्रो में भी यूज किया है और यह देखिए यह बढ़िया काम कर रहा है अब मैं आइस को क्लोस करूंगा और फिर देखें करने पर भी इस इशु के बारे में हमने रियल मी का जो हमारा कॉंटक्ट था उनको इंफॉर्म कर दिया था कि इसमें आप आइस खुली हो तभी फेस अनलॉक दीजिए वरना नहीं उन्होंने कहा कि वह डवलप्मेंट टीम से बात करेंगे रियल मी की तो यह चीज यह क्लोन फोन का ऑप्शन देगा तो वह आप जरूर यूज कर लीजेगा क्लोन फोन यूज करके आप अपने पुराने फोन से इस फोन को कनेक्ट कर सकते हैं थ्रू होट्सपॉट और फिर यह जो भी एप्स फोटोज हैं सबके सब इस नए फोन पे इंस्टॉल कर देगा यह जितनी सारी एप्स हैं यह मैंने कलोन फोन करके ही इंस्टॉल करी हैं और सारी एप्स इस फोन में आ गए थि उससे आपका काफी सारा टाइम बच जैगा लेकिन एक बात के ज्छहन रखे कि एप्स तो इंस्टॉल हो जाएंगी लेकिन उसमें लॉग इन करना और आप ड दिखान रखना होगा सेट अप के वक्त दोस्तों बिल्ड और हैंडलिंग में तो ये फोन मुझे अच्छा ही लग रहा है थोड़ा लाइट भी लग रहा है देखे ये रेड्मी नोट फाइफ प्रो है ये थोड़ा हेवी लगता है इसके कंपेर्जन में मैं आपको ऐसे में और और ये अच्छ का ये बराबर ही है साइज में क्या रर स्थी में आप साइड वे भी चाहित्वरे यह च्छायदा डंपे लगने नोट फाइफ प्रो कंपर 問 causate साइड़ यह बोर्त भाइफ संधों तो रेड्मी नोट फाइफ थौ फोड़व्य ड्याज़्यं तो यहां पर मैंने डोनवन में सेम तरह का सैटफिप किया है He साइडवाई साइड देख सकते हैं यहां पर आइकन्स छोटे आते हैं साइस में यहां थोड़े बड़े हैं मैं सेम आइकन स्टाइल भी आपको करकी दिखा देता हूं सेप स्क्वैर कर देता हुं अब देखे अब आपको एकदम सेम स्क्वार आइकन और सब दिखेंगे तो थोड़ा सा फरक है डिस्प्ले क्वालिटी भी आप देख सकते हैं साइड बाई साइड दोनों की एकदम बराबर है कुछ ऐसा नहीं है ज्यादा फरक और सनलाइट लेजिबिल्टी भी दोनों की अ बराबर है कोई ऐसी दिक्केत की बात नहीं है अब गाइस यहां देखो आप ड्यूल 4G वीओ ल्टी बढ़िया काम कर रहा है देखो दोनों सिम पर 4G है वीओ ल्टी भी चल रहा है और इसमें एक जियो और एक एटल की सिम है लेकिन ड्यूल 4G वीओ ल्टी इसमें बढ़ तो इसमें जाहिए यहां पर आपको दिखेगा एप लॉक अपलाग कौन कर दीजिए एक मैं सीप्यूजी से आपको करके दिखा देता हूं यह देखे यह सीप्यूजी पर मैंने क्लिक किया और यह देखे यह अप अन्लोग हो गई अब देखे मिनिमाइस करने के बाद भी अरग रहांग को जब भी आप खोलते हैं ओर तो यह दिखे यह बार बाद फेस कुझ करने की लिए अलगाता है और अगर आपने मिनिमाइस करने के लिए ऐसाइक्स का कि लिधा सब्सक्राइट करना करना पढता है इसे अनलोग हो अब रिट्राइब करने के लिए ृist प्र log का देमो धेग चीज़ और जो मैंने नोटीस करी है कि इसमें जो नोटिफिकेशन और वो से उप ने हो पाती देखें ये एक नोटिफिकेशंन ऐसे स्वाइब नहीं होती तो या तो आप तो आप इसको ट प्रकर कर लिए या फिर आप मीचे जो क्रॉस है इसको प्रेस करिए और नोटिफिकेशन हट जाती है वैसे तो ओवरॉल मैंने इस रियल्मी को भी सेट अप कर लिया है अपने रेड्मी नोट फाइफ प्रो की तरह और क्लोन आपकी मदद से काफी समय भी बज़ गया और सारी अप्स एस इंस्टॉल हो गई मेरे ही लांचर की तरह तो यू आइए एक दम अभी सेम लग रहा है मुझे वह कलरो इसके कार्टूनिश आइकन भी नहीं देखने पड़ रहे तो आप भी ऐसा कुछ ट्राइ कर सकते हैं इस फोन के साथ की जितने भी तरह के रिव्यू है रियल्मी के वह मैं पहले ही कर चुका हू और उसकी प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में या पिंड कमेंड में मिल जाएगी रियल मीवन की प्लेलिस्ट है जिसमें के आपको बैटरी हीटिंग गेमिंग साउंड टेस्ट फेस अनलॉक कैसे सेटप करना है कलरो और इसके फीचर क्या-क्या है और जो भी आप लो अन्बॉक्सिंग मेरी तरफ से आई होप आपको पसंद आई हो और अब देखे मेरे पास रेड्मी नोट फाइफ प्रो है और मेरे पास प्लमी वन भी है तो दोनों की एक कैमरा कंपैरिजन मुझे करनी है आप लोगों के लिए तो उसके लिए मुझे थोड़ा समय आपको कैमरा कंपैरिजन दिखा दूँगा फिलाल आपको एक चीज दिखा देता हूँ जो आपको इंट्रेस्टिंग लगेगी तो यह देखे मैंने दोनों का कैमरा ओन किया इसको अलाव कर देते हैं यह देखे लिए सेम डिस्टेंस पर है और आप देख सकते हैं कि रियल मी का आप देखे कि कैमरा काफी वाइड है और यह जो वाइड कैमरा है इसी की मदद से फेस अनलॉग में भी फोन चाहे थोड़ा सा ऐसे हो या ऐसे हो आपके फेस को रीड कर लेता है और फेस अनलॉग काफी फास्ट हो जाता है एक चीज़ और आपको यहां दिखा दूँ को मैं आफ कर देता हूं लेकिन रियल मी में भी देखे फ्लैश का ऑप्शन है बट यहां फ्लैश नहीं है यहां पे स्क्रीन फ्लैश होती है जैस्ट एक डेमो के लिए आपको दिखा देते हैं चलिए एक फोटो ही ले ले लेते हैं दोनों की फ्लैश तो रेड मी में स्क्रीन कैसे फ्लैश हुआ तो यह एकदम लो लाइट में थोड़ा सा हेल्प करता है फिर भी एक जो टॉर्च है यहां पे रेड मी नोट 5 में इसकी बराबरी नहीं कर सकता आपको फोटो भी दिखा जैता हूं एक चीज़ बता दूं कि मैंने दोनों ही फोन्स में सब्सक्राइब को आफ कर रहा है मैंने यह दिखें साइड वाइस साइड आप फोटोस यह दिखिए आप खुद देख लीजिए कोई ज्यादा कमेंट्स नहीं करेंगे यहां पर यह 20 मेंगा पिक्सल की फोटो यह 8 मेंगा पिक्सल की मेरे इस आप से इसमें थोड़ा कलर्स पिक्सल की फोटो कितनी अच्छी आती है मैंने आपको वैसे भी कहा था कि फ्रेंड कैमरा काफी अच्छा है रियल मी का तो वह आपको मैंने दिखा दिया तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं मैंने आपको कुईक अन्बॉक्सिंग डेमो बॉक्स करिये कोई डाउट कमेंट है तो वह आप नीचे कमेंट में डाले और वीडियो को शेयर करिये सब्सक्राइब करिये चैनल को और सपोर्ट करिये मैं आपसे मिलता हूं जल्दी तब तक के लिए टेक केर गईस झाल